एग्जाम्पल नंबर 20 को सोल्व करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 20 के अंदर देखो यहाँ पे ये पूरा यहाँ पे फंक्शन ऑफ डी दिया हुआ है, तो फंक्शन ऑफ डी को यहाँ पे आप गुणनखंड करके भी लिख सकते हो या डायरेक्ट भी लिख सकते हो। तो सबसे पहले मैं इसका लिखता हूँ फंक्शन ऑफ डी। तो फंक्शन ऑफ डी होगा इस तरह से, यहाँ पे मैंने दोनों लिख दिया, फंक्शन ऑफ डी ये डायरेक्ट यहाँ से भी लिख दिया और इसको गुणनखंड करेंगे तो भी हमारे पास ये मिलेगा। तो ये तो हो चुका है फंक्शन ऑफ डी। अब हम लिखेंगे इसकी सहायक समीकरण। तो सहायक समीकरण होती है function of m equal to zero. तो ये हो जाएगी function of m equal to zero. तो जहाँ जहाँ फंक्शन में डी है वहाँ वहाँ हम लिखेंगे एम और उसको करेंगे हम जीरो के बराबर। देखो अब हमें यहाँ पे गुणनखंड करना पड़ेगा, तो मैं इसको यूज में नहीं लूँगा, मैं इसको यूज में लूँगा क्योंकि यहाँ पे गुणनखंड हो रखा है। तो यहाँ पे डी था तो मैंने यहाँ पे लिख दिया एम और ये बराबर में जीरो लगाना था तो मैंने जीरो बराबर में लगा दिया। अब यहाँ से एम के दो मान मिलेंगे हमें, प्लस टू और प्लस टू। तो एम के दोनों मान मिल चुके हैं। अब हम प्राप्त करेंगे इसका CF. CF प्राप्त करेंगे तो ये इसका CF आएगा इस तरह से, टू एक्स ई की पावर में टू एक्स आएगा और अगली बार ई की पावर में टू एक्स आएगा, लेकिन ये रिपीट हो रहा है इसलिए एक्स से गुणा कर दिया। ई की पावर टू एक्स को कॉमन लेके हम इस तरह से लिख सकते हैं। ये तो हो गया हमारा CF. अब हम प्राप्त करेंगे इसका PI. PI प्राप्त करने के लिए अब देखो यहाँ पे PI का फॉर्मूला लगाएंगे हम। PI का फॉर्मूला होता है one upon function of D into Q. Q के स्थान पे यहाँ पे ये दिया हुआ है तो मैंने पूरा ये यहाँ पे लिख दिया। और यहाँ पे देखो function of D, function of D हमारे पास ये है तो मैंने फंक्शन ऑफ डी यहाँ पे ये लिख दिया। ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं। मैंने ये लिख दिया क्योंकि यहाँ पे गुणनखंड हो रखा है इसलिए मैंने ये लिख दिया। और गुणनखंड यहाँ पे क्यों जरूर क्यों काम में आएगा, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे ई की पावर एक्स को हटाएंगे तो यहाँ पे टू ऐड करेंगे तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, इसलिए मैंने डायरेक्ट ये ले लिया। आप ये यूज में लोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेम आंसर आएगा। तो हम इसको आगे सोल्व करेंगे तो सबसे पहले तो इसको हटाएंगे यहाँ से, हम ई की पावर टू एक्स को यहाँ से हटाना है और ये आठ कॉन्स्टेंट है तो ये बाहर चला जाएगा। तो हम इसको इस तरह से लेंगे, आठ बारह आ गया, ई की पावर टू एक्स को हमने यहाँ से हटा दिया तो ये बारह आ गया। तो इसको हटाएंगे तो यहाँ पे देखो एक्स के साथ गुणा में दो, तो हम जहाँ डी है वहाँ पे डी प्लस टू लिखेंगे। यहाँ पे डी था तो यहाँ पे हमने लिख दिया डी प्लस टू। अब यहाँ से देखो टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो one upon D x square और ये इस तरह से बन चुका है। अब हम करेंगे इसको आगे सोल्व। तो आगे सोल्व करने के लिए देखो यहाँ पे दो तरीके थे, एक मेथड मैंने आपको समझा दिया है काल्पनिक और वास्तविक भाग वाला। अब मैं आपको समझाने वाला हूँ वो सूत्र जो हमने पढ़ा था एक्स के पावर टू we वाला, वो सूत्र हम यहाँ पे यूज में लेंगे। तो हम वो सूत्र हम यहाँ पे यूज में लेंगे तो उस सूत्र में हमने मान रख दिया यहाँ पे, ये वो जो सूत्र था हमने वो पढ़ा था उसमें मैंने मान रख दिया तो हमें ये इक्वेशन मिली है यहाँ से। तो अब यहाँ पर देखो यहाँ पे इसको सोल्व करने के लिए एक तो इस पद को सोल्व करना है, एक इसको सोल्व करना है और एक इसको सोल्व करना है। तो मैं इनको अलग अलग सोल्व कर लेता हूँ इस तरह से। तो यहाँ पे देखो ये एक पद तो हमारे पास ये है।
दूसरा पद हमारे पास ये है और तीसरा पद है ये, इसको हमें सोल्व करना है। और यहाँ पे देखो वन अपॉन डी की पावर टू था, ऐसे कैसे गया, वन अपॉन डी की पावर टू का हमें डी के सापेक्ष अवकलन करना था, तो ये हो गया minus two one upon D cube. और यहाँ पे वन अपॉन डी की पावर टू का डबल अवकलन करना था, तो ये हो गया सिक्स वन अपॉन डी की पावर फोर। अब इसको सोल्व करना है हमें, एक तो इसको सोल्व करना है, एक इसको सोल्व करना है और एक इसको सोल्व करना है। तीनों को सोल्व करना है तो मैं तीनों को अलग अलग कर लेता हूँ। तो मैं इसको इस तरह से करता हूँ, एक तो पद हो गया ये, तो मैं इसको सोल्व करने के लिए देखो इसका डबल बार इंटीग्रेशन करूँगा तो हमें आंसर मिलेगा। इसको सोल्व करने के लिए इसका इंटीग्रेशन करेंगे हम तीन बार, लेकिन देखो वन अपॉन डी का कर देंगे और इसका इंटीग्रेशन कर देंगे एक बार, क्योंकि वन अपॉन डी होता है दो बार, तो वो यहाँ पे हमें दो बार इंटीग्रेशन हम यहाँ पे कर चुके हैं। तो यहाँ पे दो बार करेंगे तो डायरेक्ट तीसरा इंटीग्रेशन मैं यहाँ पे कर दूंगा। फिर डी की पावर वन अपॉन डी की पावर फोर है, तो डी की पावर थ्री तक का इंटीग्रेशन तो हमें यहाँ से मिल जाएगा। तो यहाँ पे वन कर दिया हमने, एक बार इंटीग्रेशन कर दिया तो हमें आंसर मिल जाएगा इसका। तो मैं पहले को करता हूँ यहाँ पे दो बार इंटीग्रेशन, तो इसका डबल इंटीग्रेशन करूँगा मैं, दो बार इंटीग्रेशन करूँगा तो मुझे मिलेगा one upon four sine two x. अब इसका एक बार फिर से इंटीग्रेशन करेंगे हम यहाँ पे तो हमें इसका मान मिलेगा। हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें मिला one upon eight cos two x. अब one upon eight cos two x हो गया इसका मान, तो हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे एक बार फिर से, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें मिलेगा ये इक्वेशन वन अपॉन सोलह साइन टू एक्स। तो हमें यहाँ पे तीनों मान मिल चुके हैं, ये मान, ये और ये, ये तीनों मिल चुके। अब इन तीनों को हम यहाँ पे रख दें इस इक्वेशन में, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तो मैं इसको मान को रख देता हूँ यहाँ पे। देखो हमारे पास ये इक्वेशन थी और हमारे पास ये मान थे, तो मान हमने यहाँ पे रख दिए, यहाँ पे और यहाँ पे वो मान रख दिया मैंने, मान रख दिया। तो अब हमें तो बस इसको सोल्व करना है, मतलब सरल रूप में लिखना, बाकी ये सोल्व हो चुका है। तो यहाँ पे देखो x की पावर टू था तो ये x की पावर टू यहाँ पे आ गया, माइनस वन अपॉन फोर को यहाँ पे इस तरह से लिख दिया, बाकी इसको भी इस तरह से सिंप्लीफाई कर दिया, आठ को काट दिया फोर के साथ, तो ये हो जाएगा वन बाई टू, तो ये हो गया वन बाई टू, ये एक्स था तो ये वन के स्थान पे यहाँ पे एक्स आ चुका है। और यहाँ पे देखो काटेंगे हम इसको, दो से कट जाएगा तो थ्री बाई एट हो जाएगा, ये हो गया इस तरह से। अब हम आगे इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ये ई की पावर टू एक्स ऐसे कैसे आ गया, ये आठ था तो आठ को मैंने अंदर गुणा कर दिया। इसको क्यों गुणा किया है, क्योंकि ये देखो वन अपॉन आठ है, वन अपॉन टू है, तो ये कैंसिल आउट हो जाए, इसलिए मैंने आठ को अंदर गुणा करके इस तरह से लिख दिया है। अब हम आगे इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि ये तो हो गया हमारे पास PI, PI हो चुका है और CF हमने पहले प्राप्त कर लिया था, तो व्यापक होता है y equal to C F plus P I. तो मैंने y का मान लिख दिया यहाँ पे, CF और PI को ऐड करके लिख दिया, तो ये हो गया एग्जाम्पल नंबर बीस का आंसर, ये इसका आंसर हो चुका है।